अस्सलाम वालेकुम। तो मैं फिर से आई हूँ, फिर से आई हूँ मैं आज कुछ बताने, जैसे कि आप लोग को पता है बहुत दिन से मैंने किसी की व्लॉग नहीं देखी थी, ठीक है। तो व्लॉग अभी व्लॉग व्लॉग लग रहा है मेरे को खेलना पड़ेगा क्योंकि बहुत दिन से मैं व्लॉग नहीं डाली और यूट्यूब तो मैंने इसके लिए रखी हूँ, मुझे किसी की बैंड बजानी होती ना तो मैं
Hello everyone, welcome back to the channel success story. तो चलिए बात करते हैं sana khan के बारे में। जैसे कि आपने अभी वीडियो देखी जिसमें sana khan बहुत ज़्यादा गुस्से में है, वो किसी को कुछ के बारे में कुछ बता रही है। आगे की वीडियो तो मैं इसमें डाल नहीं सकती हूँ, लेकिन जितनी भी मैंने डाली है उसमें आप समझ ही चुके होंगे कि वो किसी से गुस्सा है, किसी से, अ, किसी ने उनको छेड़ा है, जिसके बाद उन्होंने उसकी जिसके जिसने उसको छेड़ा है उसकी अच्छी खासी बैंड बजाई है। चलो बताती हूँ कि आखिरी पूरा मैटर क्या है। ये sana khan जो है वो वही sana khan है जिन्होंने लॉकडाउन में जब saira sattani और अयूब शेख की लड़ाई हुई थी तो काफ़ी ज़्यादा अयूब शेख को सपोर्ट किया था, लेकिन बाद में अयूब शेख पलट कर इनके अगेंस्ट में ही हो गए थे। तो उस टाइम पे जो sana khan है वो saira sattani के सपोर्ट में आई थी और इन्होंने काफ़ी कोशिश की दोनों को एक करने की, लेकिन इसके बावजूद इनको वहाँ पे भी हेट ही मिली। लेकिन जैसे जैसे टाइम बीता, सना और Saira की नज़दीकियाँ बढ़ी, दोनों ने एक दूसरे को माफ़ किया। sana khan और saira sattani के घर तक भी गई और वहाँ पे जितना भी जो भी हुआ उसका उन्होंने वीडियो बनाया था। लेकिन रिसेंटली हुआ क्या कि saira sattani ने अपनी एक वीडियो में उनका जिक्र कर दिया, जिसमें उन्होंने बोला कि लोग उनसे माफ़ी मांगने के लिए उनके घर तक आए और इसके बावजूद स-, saira sattani की वो जो वीडियो है वो उनके सोशल मीडिया अकाउंट में है। जैसे ही sana khan ने उस वीडियो को देखा तो उनको गुस्सा आया, लेकिन saira sattani ने sana khan को अचानक ऐसे क्यों बोला, क्योंकि बात है तो सब ख़त्म हो चुकी थी, माफ़ी हो चुकी थी, सब मनमुटाव गिले शिकवे दूर हो चुके थे, तो saira sattani ने ऐसा क्यों किया? अब मैं बताती हूँ। हुआ यूँ कि रिसेंटली saira sattani और रेहाना खान बॉस की फिर से अनबन स्टार्ट हो गई है, जिसके चक्कर में हमारी saira sattani को पता नहीं चलता है कि किसके बारे में क्या बोलना है, कितना बोलना है। जिन मैटर में मिट्टी डल चुकी है उनको खोदना नहीं चाहिए। एज़ यूजुअल आप जानते तो है, saira sattani जब बोलना स्टार्ट करती है उनकी बातें ख़त्म ही नहीं होती है। वो उनके बातों में एक घमंड जैसा रहता है कि जैसे सारी दुनिया उनके पीछे ही हो और वो दुनिया में सबसे आगे है, सबसे एजुकेटेड है। और ये मैं अपने मन से नहीं बोल रही हूँ, आप उनकी वीडियोस में जाके देख सकते हो कि कैसे कैसे वो सोशल मीडिया अकाउंट पे या फिर कैमरे के सामने और कैमरे के पीछे की सारी वीडियोस उनकी अवेलेबल है। उनकी ज़ुबान, उनकी तरबियत जो भी है सब जग जाहिर है। तो इसमें मैं saira sattani के बारे में भी एक ही बात बोलूँगी कि ज़रूरी नहीं है कि आप अपनी मुँह से अपनी तारीफ़ करो, मैं वो मैं वो एक्शन स्पीक्स आप जो काम करते हो वही आपका बोलते हैं। तो आपके बारे में सारी दुनिया को पता है, आप ये ना बोले कि आप ऐसे आप ऐसे। तो जैसे ही रेहाना और उनकी लड़ाई स्टार्ट हुई थी तो Saira sattani ने एक वीडियो में बनाया कि आ, वो मैटर मतलब उसी चीज़ों को उन्होंने फिर से रिपीट किया और sana khan के बारे में ये तक बोल दिया, सना और इमरान के बारे में कि वो लोग उनके घर तक आए थे माफ़ी मांगने, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। उस टाइम Saira sattani उमरा करके आई थी और जैसे ही वो उमरा करके आई तो उसके बाद कुछ तो रहता है उनका ताज्जुब, ऐसा मुझे एक्चुअली नाम पता नहीं है, लेकिन अगर मैं गलत नहीं हूँ तो शायद यही बोलते हैं। वो लेने के लिए उन्होंने sana khan को घर पे बुलाया था और sana khan ने भी बाकायदा इसकी वीडियो बनाई थी और वहाँ पे sana khan ने ये भी मेंशन किया था कि उन्होंने उसकी उनकी काफ़ी इज्जत खातिरदारी की। लेकिन अभी जब सना Saira sattani ने फिर से sana khan को छेड़ा तो उन्होंने सारी चीज़ें सामने रख दी कि ऐसा कुछ भी नहीं था, Saira sattani ने उनकी कुछ भी खातिरदारी नहीं की, सिर्फ एक चकली का एक टुकड़ा ही उन्होंने खाया था, बाकी तो ऐसा कुछ भी नहीं उन्होंने उनको खाना दिया या ये दिया अरे वो दिया। बात मुझे देखो ये तो है पूरा मैटर जिसकी वजह से sana khan भड़की है, लेकिन मुझे यहाँ पे ये समझ नहीं आता है कि Saira sattani जब जिन बातों को, जिन चीज़ों से वो दूर रह सकती है, जिन मसलों से वो दूर रह सकती है अपनी ज़ुबान के कारण, उन मसलों में वो पड़ती क्यों है? और जब बात ख़त्म हो चुकी है तो बातों को शुरू क्यों करना है? क्योंकि सारे मुझे ऐसा लगता है कि ये भी उनकी एक सोशल मीडिया पर वायरल होने की ट्रिक है, क्योंकि जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि Saira sattani का नाम सिर्फ कंट्रोवर्सी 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 की वजह से ही आगे बढ़ता है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि जहाँ Saira sattani का जिक्र हो और वहाँ पे कंट्रोवर्सी ना हो। आ, तो मुझे यही लगता है कि शायद वो जानबूझ के लोगों को छेड़ती है, लोगों को पोक करती है ताकि लोग उनके अगेंस्ट में वीडियो बनाएं और उनका चैनल फिर से ग्रो करे और उनके बारे में लोग सर्च करें कि आखिर ये जो sana khan है ये किसके बारे में बात कर रही है या रेहाना खान जो बॉस है वो किसके बारे में बात कर रही है। क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि जिन बातों को भूल चुके हैं, जिन बातों की सुलह हो चुकी है, उन बातों को ऐसे जिक्र करना सोशल मीडिया जैसे प्लेटफॉर्म पे जहाँ पे लोग एक सही बात को भी बहुत घुमा फिरा के पेश करते हैं, एडिटिंग करके पेश करते हैं, तो वहाँ पे आपके रिश्ते ख़राब हो सकते हैं। आपका क्या कहना है इस बारे में कमेंट ज़रूर करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।